Hi everyone, my name is Shivansh Bhasin. Welcome back to the channel the Investrology. So guys, आज के मार्केट ने बहुत ज़्यादा अच्छा आउट परफॉर्म करा है एंड जो लेवल्स हम लोगों ने कल डिस्कस करे थे वीडियो के अंदर, एग्जैक्टली उस लेवल से हमें एक पॉइंट ऑफ रिवर्सल देखने को मिला। हम लोगों ने पास्ट वीडियोस पे ये बात डिस्कस करी थी कि 19,570 पे अगर एक पॉसिबल रिवर्सल आता है तो we can definitely go long in the market, और आज एग्जैक्टली वैसा हुआ और लाइव में आया था यूट्यूब पे आप लोगों के साथ लाइव मार्केट के अंदर एंड मैंने वहाँ दिखाया भी था कि मैंने भी कुछ ट्रेड्स लिए थे जो अच्छे प्रॉफिट में गए हैं, जो अच्छा रिटर्न देकर गए हैं। Just to see the simple strategy जो मैंने आपके साथ शेयर करी थी, एग्जैक्टली फॉलो अप कितना बढ़िया हुआ था मार्केट के अंदर। सो एक अच्छी रिकवरी आई है, मार्केट ने एक बहुत बढ़िया शॉर्ट कवरिंग करी है, बट कल Monthly Expiry है। सो Monthly Expiry में क्या सेशन रह सकता है, क्या रेंज बाउंड रह सकता है after this long up move जो अप ट्रेंड हमें देखने को मिला है, या फिर मार्केट इसे कंटिन्यू कर सकता है, या यहाँ की हर्डल है जिसकी वजह से कल Monthly Expiry में हमें मार्केट के अंदर फॉल देखने को मिल सकती है। सारी डिस्कशन करते हैं आज की इस वीडियो के अंदर। इसके अलावा कौन से stocks को आप वॉच कर सकते हो, एक दो स्विंग ट्रेड भी हैं और एक intraday भी है, वो भी आपको मैं प्रेफर करवाऊंगा। बट एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि कोई भी यहाँ पर इस वीडियो में आप लोगों को जो भी चीज़ मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ, जस्ट मैं आप लोगों को एनालिसिस समझाना चाह रहा हूँ कि stocks की कैसे करी जाती है, कैसे फाइंडिंग करी जाती है कि आप एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर बन पाओ और खुद ट्रेड्स लेने के लिए केपेबल हो। आपको यहाँ पर जो भी stocks या Nifty analysis, BankNifty analysis कुछ भी बताया जा रहा है, आपको बाय और सेल की सलाह नहीं दी जा रही। अगर आप ट्रेड लेते हैं और लॉस होता है तो वो सारी जिम्मेदारी आपकी होगी और मैं ये नहीं चाहता, तो प्लीज़ अपनी एनालिसिस करिए और खुद ट्रेड लीजिए। चलते हैं स्क्रीन की तरफ। ओके गाइस, तो हम लोग अपनी स्क्रीन की तरफ आ चुके हैं। सबसे पहले निफ्टी को एक बार स्टडी कर लेते हैं। निफ्टी पे हम लोगों ने एक ट्रेंड लाइन ऑलरेडी ड्रॉ करी हुई थी जो सारे सपोर्ट्स को कनेक्ट कर रही थी। ठीक है, ये डिस्कशन हम लोग ऑलरेडी पास्ट थ्री वीडियोस के अंदर कर चुके हैं, बट मैं जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ। सो ये ट्रेंड लाइन हम लोगों ने बनाई थी कि एज अ सपोर्ट ये डेफिनेटली काम करेगा एंड आफ्टर that हम लोगों ने एक ये जोन भी क्रिएट करा था, ठीक है, कि इस जोन के अंदर हम लोगों को सबसे ज़्यादा वॉलेटिलिटी और वॉल्यूम्स देखने को मिल रहे हैं, बायर और सेलर्स की फाइट देखने को मिल रही है। अगर मैं यहाँ पर वॉल्यूम प्रोफाइल इंडिकेटर का यूज़ करता हूँ ब्रेकआउट आने से पहले, ठीक है, एग्जैक्टली ये जो रैली आई है इस रैली के आने से पहले, और मैं इस ट्रेंड लाइन को, इस जोन को हटा देता हूँ। सो आप जूम करके यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि एग्जैक्टली सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम है पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है और यहाँ पर ये लेवल पे ही है। सो अगर मैं यहाँ पर एक जोन ही क्रिएट कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है, या एक सेकेंड, या और इसको हटा देते हैं। सो ये जोन ऑलरेडी बन के आ गया कि इसके ब्रेकआउट के बाद एक बड़ी रैली देखने को मिली एंड आफ्टर that यहाँ पर एक सपोर्ट लिया करता था, आफ्टर अ ब्रेकडाउन ये इसके लिए रेजिस्टेंस बन गया था। सो ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट था। सो वी टोल्ड that कि अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है और वो 19,570 के आसपास आती है so definitely we should go for a long side, because अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी so majority of the retail traders will try to take a short position in Nifty, और जैसे वो इस लेवल को टेस्ट करके रिवर्सल देगी, many of their stop losses will get hit, ठीक है। और जो लोअर लेवल पे बाय करना चाहेगा मल्टीपल उनके स्टॉप लॉसेस भी हिट हो सकते हैं, और एग्जैक्टली आज, आज ऐसा हुआ। So let's go to 5 minutes time frame. तो मैं भी दिखाता हूँ मैंने ट्रेड कहाँ पर लिया था। फर्स्ट ऑफ ऑल आप चेक कर सकते हैं कि आज 27 है और डेफिनेटली एक गैप डाउन ओपनिंग हुई। एज टोल्ड अर्लियर, मैंने लास्ट वीडियो में आपको एक कल बताया था कि गैप डाउन ओपनिंग हो सकती है और मार्केट नीचे जा सकती है, एंड जब मार्केट नीचे जाएगी तो we have to wait for the level that is 19,570 rupees का, एंड वहाँ पर पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट या रिवर्सल दिखता है, then we should go long, ठीक है। And, uh, let me use a 1 minute time frame just to show you कि हम लोगों ने कहाँ पर एंट्री ली है। As you can see it here, exactly ये जो लेवल है 19,570 का है, ठीक है, एंड उसके नीचे लास्ट गया है 19,550, which is good. I have told you in my Tuesday video कि 19,550 भी जा सकता है बिकॉज वहाँ पर ओपन इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, which is act as a very good support, ठीक है। और एक जो चीज़ मैं और बता रहा हूँ, ये चीज़ मैं आपको बार बार हर वीडियोस पे बता चुका हूँ। देखिए इसने ये इंटरेस्ट ब्रेक करा, यहाँ पर majority of the sellers enter करे होंगे, आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारी शॉर्ट पोजीशंस बनी होंगी, यहाँ पर मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस कर रहे हैं, तो यहाँ पर मल्टीपल शॉर्ट पोजीशंस इधर बनाई होंगी, इधर बनाई होंगी एंड इधर बनाई होंगी। But I have got long at this level, और मैंने आपको लाइव दिखाया भी था आज, अ, 1 बजे के आसपास, 1:30 बजे के आसपास कि मैं एग्जैक्टली इस लेवल से ला-, अ, मार्केट के अंदर लॉन्ग गया था। कैसे? आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑलरेडी, अ, डबल बॉटम बना है। अब एज अ रिटेल ट्रेडर आप लोगों के लिए ये डबल बॉटम है, बट अगर हम लोग ऐसा प्रोफेशनली इसे आइडेंटिफाई करें तो अभी तक यहाँ पर कुछ भी नहीं बना है, because to become a double bottom we need a confirmation, and to get a confirmation we need this particular neckline of that double bottom to cross above this, ठीक है। बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। सो जब भी लोग क्या सोचते हैं ना कि अगर एक साथ दो बार आ चुका है तो वो डबल बॉटम बन गया, एक बार दो बार अपने हाई लेवल सेम आ चुके हैं तो वो डबल टॉप बन गया। इट डजेंट मीन कि वो बन गया जब तक वो अपनी नेकलाइन को ब्रेक नहीं करता ऑन द अपसाइड और on the down side, remember that, ठीक है। आप सोचते हो कि यार यार ये तो एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बन गई, let's go long because it's a double bottom. आपने यहाँ पर एंट्री बनाई, यहाँ एंट्री बनाई, यहाँ एंट्री बनाई, and after that your stop losses got hit because आप सबके स्टॉप लॉस डबल बॉटम के नीचे होंगे, येस और नो, ठीक है। अब जितने लोगों ने भी यहाँ पर शॉर्ट पोजीशंस बनाई है, जितने लोगों ने भी यहाँ पर एंट्री बनाई है, इस लेवल पे एंट्री बनाई है, इस लेवल पे एंट्री बनाई है, उन लोगों को यहाँ पर प्रॉफिट्स दिखना शुरू करे, उनका लेवल यहाँ पर ब्रेक हुआ, डबल बॉटम का स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ और शॉर्ट पोजीशंस एंटर हुई। जितने लॉन्ग यहाँ पर आए हुए थे उन लोगों के लॉन्ग के स्टॉप लॉसेस को हंट करा, ट्रैप करा। I have got long at this price because I know अगर उन्होंने बायर्स को अब ट्रैप कर दिया, बायर्स के स्टॉप लॉसेस को ट्रैप कर दिया, दैट मीन्स अब वो सेलर्स के स्टॉप लॉसेस को ट्रैप करने जाएगा। और this is the time I go long. मैंने एक कॉल ऑप्शन बाय करी थी यहाँ पर एंड डेफिनेटली हम लोगों को बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया था। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं after a very good momentum, very good momentum, यहाँ पर एक हर्डल आया बिकॉज यहाँ पर एक सेलिंग आई थी बहुत बढ़िया, तो many of the people try to sell here as well. Market नीचे गई, रिजेक्शन मिला एक ही कैंडल में, आधा उनका जो भी प्रॉफिट अगर इधर दिख रहा होगा वो बिल्कुल नेग्लिजिबल हो गया। And after that it gave a very good breakout and हर जगह उसके स्टॉप लॉसेस हिट होते रहे। पहला ये जो गैप है, इस गैप के आसपास स्टॉप लॉसेस हिट हुए। आफ्टर दैट ये जो पर्टिकुलर हाई क्रिएट हुआ था यहाँ पर स्टॉप लॉसेस हिट हुए and market try to continue on then upward direction. So I hope आप लोगों को पॉइंट समझ में आ गया होगा क्या है। अब जो मेन हर्डल है जो मैं आप लोगों से लास्ट दो वीडियोस में कह रहा हूँ, that is 19,700 720 रुपीज़ का लेवल है, ठीक है। We need a very good closing above this level. मैं एक बार लाइन ऑफ स्ट्रक्चर ड्रॉ कर देता हूँ आप लोगों के लिए। uh, ये पर्टिकुलर लेवल है, ठीक है। We need a very good closing above this level, but exactly इस लेवल पे क्लोज करा है, बट दैट डजेंट मीन कि अब मार्केट यहाँ से लॉन्ग हो गई है, ठीक है। uh, एक सबसे बड़ा हर्डल हम लोगों को यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है, uh, 19,785, but it's far away, so अभी हम लोगों को उसके लिए सोचना नहीं है। अब देखिए कल Monthly Expiry है, तीन सिनेरियो बन सकते हैं। देखिए सबसे पहले आज एक बहुत बढ़िया रिकवरी आई, एक बहुत बढ़िया मोमेंटम आया है, ठीक है। कोई भी सेल ऑफ इसके अंदर हमें देखने को नहीं मिल रहा था और every sell off on a shorter time frame, इसका ट्राइंग टू वो कन्वर्ट हो रहा था लॉ और लॉन्ग पोजीशंस के अंदर, और बाइंग प्रेशर ज़्यादा जनरेट हो रहा था निफ्टी और BankNifty दोनों के अंदर, ठीक है। सो इतनी बड़ी अगर मूवमेंट आई है तो majority of the people already book their buy position, बहुत ज़्यादातर लोगों ने ऑलरेडी प्रॉफिट बुकिंग कर ली होगी अगर उन लोगों ने लॉन्ग पोजीशंस बनाई होगी। शॉर्ट पोजीशंस किसी ने नहीं बनाई होगी ज़्यादातर, बिकॉज कवर ऑफ हो चुकी होंगी ज़्यादातर, थोड़ी बहुत रहती होंगी एंड थोड़ी बहुत बाइंग रहती होगी। So there must be a slight chance कि कल मार्केट साइडवेज रह सकती है ऑन अ स्टार्टिंग बेसिस और थोड़ी सी ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकती है बिकॉज Monthly Expiry है कि एक ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे रही है और फिर बहुत तेज़ी से नीचे आ रही है, फिर बहुत तेज़ी से नीचे से हंट करके और ऊपर जा रही है, तो एक बड़ी मूवमेंट अपसाइड डाउनसाइड दोनों तरफ रह सकती है, ठीक है। सो ये चीज़ को भी रिमेंबर रखना है। सो लेट्स से कि अगर दोनों तरफ मोमेंटम आती है तो what we have to do. देखिए सबसे पहले अगर मार्केट इसी लेवल पे ओपन होता है तो हम लोग अगर ऊपर के जाने की कोशिश करता है 19,735 के ऊपर जाता है तो डेफिनेटली एक छोटा सा ट्रेड हम लॉन्ग का ले सकते हैं with a target of 19,780-85 rupees का, ठीक है। बट अगर ऐसा नहीं होता, मार्केट इन्हीं लेवल्स पे ओपन होती है और नीचे जाने की कोशिश करती है, तब हम लोग शॉर्ट पोजीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है। हम लोग तब शॉर्ट पोजीशन नहीं बनाएंगे बिकॉज अगर ये मार्केट नीचे आती है तो यहाँ पर जितने लोगों ने भी लॉन्ग पोजीशन नहीं बनाई है, ठीक है, इन लेवल्स पे, बिकॉज अगर ये वन वन मिनट का भी अगर मैं टाइम फ्रेम ओपन करूंगा तो यहाँ पर आपको गैप नहीं दिखेगा, बट अगर आप कुछ सेकंड्स पे जाओगे तो यहाँ पर आपको गैप्स दिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हो कहीं पर भी यहाँ पर पोजीशंस नहीं बनी है, अभी फेयर वैल्यू गैप यहाँ पर पेंडिंग है। So there might be a chance अगर नीचे आता है तो एक अच्छा लेवल मिल सकता है हम लोगों को लॉन्ग जाने के लिए, ठीक है। तो वो हम लोग डिस्कस करेंगे कल लाइव। तो मोस्ट प्रोबेबली मैं 9:30 के आसपास यूट्यूब पे लाइव आ जाऊंगा आप लोगों के साथ, और Monthly Expiry हम पूरी लाइव ही देखेंगे, ठीक है। तो वहाँ पर ही लाइव ट्रेड्स होंगे एंड जो भी होगा वहाँ पर मैं आपको अपडेट्स देते रहूँगा, ठीक है। तो मेक श्योर आप टेलीग्राम चैनल है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको मैं बता दूंगा timing and everything. So, uh, most probably we I generally want कि मार्केट पे एक सेल ऑफ आए and on a lower levels I can buy, I can go long on Nifty, because I think कि निफ्टी अभी भी स्ट्रॉन्ग है, बट अगर डिप्स लेवल पे मिलता है आई कैन होल्ड निफ्टी। अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पे आपको एक बार और दिखा देता हूँ तो बहुत अच्छे लेवल पे मिल रहा है। अगर इस लेवल से ही अप मूव देना स्टार्ट करता है तो our stop loss is very low as compare to the target we can expect, और टारगेट ये गैप फिलिंग हम लोग डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो मेक श्योर कि आप इस पर वॉच रखिए। Buy on dip strategy we can implement, but the buy on dips का मतलब ये नहीं है कि कहीं से छोटी सी भी ग्रीन कैंडल फॉल के बाद बनती है आप लॉन्ग चले जाओ। You have to be, uh, find a very good confirmation before entering into any trade, ठीक है। एक बार इसका ओपन इंटरेस्ट डाटा चेक कर लेता हूँ। सो ओपन इंटरेस्ट डाटा के अंदर पुट चेंज अगर आप देख रहे हो तो ऑलमोस्ट 2.5 प्लस करोड़ हैं एंड कॉल 88 लाख है। सो मेजर डिफरेंस है, दैट मीन्स कि put writers are still active on Nifty, but अगर पुट राइटर्स इतने ज़्यादा एक्टिव हैं तो there must be a plan की मार्केट कल रेंज बाउंड टू स्लाइटली ऊपर खुल सकती है, और अगर वो खुलते ही ऊपर जा रही होती है तो seventeen thousand, nineteen thousand seven fifty, nineteen thousand seven eighty के लेवल आ सकते हैं और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आएगी, ठीक है। क्योंकि अगर ये पुट राइटर्स हैं they will definitely try to exit the market, uh, around 750, 780 levels के आसपास। सो अगर कल स्टार्टिंग में ऊपर आता है और टारगेट हिट होता है, स्टार्ट बुकिंग योर प्रॉफिट्स, ठीक है। अब मार्केट नीचे आएगी then only will enter the position. एक बार BANKNIFTY भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके, सो BANKNIFTY पे भी एज डिस्कस्ड हम लोगों ने कल यही सेम चीज़ डिस्कस करी थी ना, अ, अगर आपको याद होगा। एक बार रुकिए, मैं इसको थोड़ा और आगे एक्सटेंड कर देता हूँ आप लोगों के लिए। या मैंने एक्सटेंड कर दिया, तो as you can see it here कि ये लेवल पहले इसके लिए एक रेजिस्टेंस के थ्रू एक्ट करता था। After a very good breakout it act as a support, after a breakdown it act as a very good resistance, और आफ्टर अ ब्रेकआउट एक बढ़िया रैली हम लोगों को देखने को मिली है, ठीक है। सो अब यहाँ पर यही जो पर्टिकुलर लेवल था यही हमारे लिए एज अ रीटेस्ट लेवल था, और हम नहीं चाहते थे कि वो अपने प्रीवियस स्विंग लो को ब्रेक करे, but it break that level. Let me just show you.
आप देख सकते हैं ये लेवल एग्जैक्टली एक विक के थ्रू ब्रेक हुआ है जहां पर मल्टीपल स्टॉप लॉसेस हिट हुए हैं, because there was a consolidation inside candle formation था after a bearish move. So majority of the people, uh, try to short from this position. और मार्केट नीचे भी गई, बट आफ्टर दैट एक कैंडल ने उनके सारे स्टॉप लॉसेस हिट कर दिए। After that the trend continues, trend continue रहा। But as compare to Nifty, bank Nifty के अंदर ज़्यादा बाइंग प्रेशर हम लोगों को देखने को नहीं मिला, which is also a good sign for me for bank Nifty, because अगर इसने आज आउट परफॉर्म नहीं करा है तो डेफिनेटली कल अगर market after a fall perform करना स्टार्ट करती है तो bank Nifty will be the one जो आउट परफॉर्म कर सकता है, और अगर ऊपर भी जाती है तो भी BankNifty आउट परफॉर्म कर सकता है। So we have to check that level. इसके अलावा 44,650 का एक लेवल है, let me draw that for you. ये एक पर्टिकुलर लेवल है, अगर इसके ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो डेफिनेटली मार्क BankNifty के अंदर एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं 200, 240 पॉइंट्स का। बट अगर मार्केट फॉल करना स्टार्ट करता है, अगर ये BankNifty जनरली फॉल करना स्टार्ट करता है फ्रॉम दिस लेवल, और let's use a 20 day E M E E M A X well, exactly same level पे है, अगर फॉल आता है तो we will not try to enter. देखिए मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, हमें अगर फॉल आता है मार्केट के अंदर तो उसे कैप्चर नहीं करना है, we have to wait for the long position. यहाँ पर बायस मैं नहीं कहना चाह रहा कि मैं बायस हूँ लॉन्ग के लिए, सिर्फ ऐसा स्ट्रक्चर जो डाटा दिखा रहा है वो हमें यही इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट ऊपर तो जाएगी बट नीचे भी आएगी और नीचे से वो हमें बाइंग के मौके देगी, बट हमें ये नहीं पता कि वो नीचे कितना तक आएगी, ठीक है। सो फॉर दैट हम लोग रिस्क नहीं ले सकते कोई भी पुट पोजीशन लेकर या शॉर्ट पोजीशंस लेके। सो एक बार BankNifty का भी ओपन इंटरेस्ट चेक कर लेते हैं, या ऑलमोस्ट पुट चेंज 63 या कॉल चेंज 69 है, नो मेजर डिफरेंस, कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, स्टेबलाइज चल रहा है, but there is a fight. As I told you कि BankNifty ने परफॉर्म नहीं करा, there were multiple buyers and seller fights between this level, so we have to wait and wait, ठीक है। तो इस पे हम लोग चेक करेंगे। इसके अलावा चलते हैं अब stocks के एनालिसिस पे। तो our first stock is, uh, APOLLOHOSPITAL. So on APOLLOHOSPITAL, let me first open a weekly time frame. First of all, on a weekly time frame, it create a very good head and shoulder pattern. After a very good head and shoulder pattern on a weekly time frame, guys, it gave a very good momentum. Uh, stock came down for a retest. It retest at this particular neckline, even at a 20-day exponential moving average, and after that multiple wicks form, uh, rejections form, and it started to move back up again. So 5100 एक crucial level था जिसके ऊपर closing करी है, but exactly 51 पे करी है, which is a stable sign. मैं नहीं कहूँगा कि इस लेवल पे हमें खरीद लेना चाहिए, ठीक है। So let's go to 15 minutes time frame.
On a 15 minutes time frame yes there might be a circling around कि यहाँ पर एक रिजेक्शन ये ले सकता है या there might be a chance कि यहाँ से एक फॉल आ सकता है। So I will not trade. अगर ये 5120 के ऊपर जाता है there might be a chance कि यहाँ से फिर ये 50 टू 70 पॉइंट्स की रैली दे सकता है, ठीक है। और, uh, डेफिनेटली अगर ये इसके ऊपर सस्टेन भी करता है तो मैं प्रीवियस स्विंग हाइज को भी एक्सपेक्ट कर सकता हूँ इस स्टॉक पे आने के लिए। So make sure to, uh, put it in your watch list और अपनी एनालिसिस खुद करेगा before entering into any trade, ठीक है। My next stock is AUROPHARMA, ठीक है। औरोबिंदो फार्मा आज हम लोगों ने लाइव पे डिस्कस करा था and, uh, let me open a daily time frame for you all. So daily time frame पे the stock is doing very good, stock is doing very good. एक हायर हाइज हायर लो उसकी फॉर्मेशन पे ही मेंटेन्ड है एंड, uh, वी डेफिनेटली थिंक यहाँ पर एक मोमेंटम आ सकता है, ठीक है। तो let's use 1 hour time frame to, uh, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि it created a very good support at this level, ठीक है। एंड आफ्टर दैट यहाँ पर इसने एक ट्रिपल बॉटम भी क्रिएट करा है, इसकी नेकलाइन को भी इसने ब्रेक कर दिया है। अब ये ब्रेकआउट तो दे चुका है, बट मैंने एक यहाँ पर ऑलरेडी अलर्ट लगा रखा था औरो फार्मा के अंदर कि अगर ये 868 या 869 के आसपास आता है that should be the good buy. So अगर कल मार्केट ओपन होती है एंड औरो फार्मा के अंदर हम लोग एक सेलिंग प्रेशर देखते हैं और अगर ये ऑलमोस्ट 10-12 रुपए नीचे गिरता है, इस लेवल के आसपास आता है, there might be a chance to enter in this trade after you, uh, doing your own analysis. जो टारगेट्स मैं एक्सपेक्ट करता हूं, क्योंकि मैं कल इस पे लॉन्ग जाऊंगा अगर मुझे इस लेवल्स के आसपास मिलता है with a possible reversal and a confirmation. So मेरे टारगेट्स ये प्रीवियस स्विंग हाई होंगे, दैट इज 906 रुपीज़ का। सो मेक श्योर आप इसको भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं। Our last stock is, uh, LINDEINDIA and, uh, let me open this for you as well. देखिए सबसे पहली चीज़ जो मेरे, uh, बहुत अच्छे उसमें रेडार में आई थी, that is the same thing जो हम लोगों को निफ्टी में देखने को मिली। यहाँ पर double bottom type of structure बना, after that it try to go up, it create, uh, it formed even a bullish hammer. उसके बाद दो कंटिन्यूअस मूवमेंट भी आई to get a confirmation. After that इसने यहाँ पर stop loss इसको हंट करे and started to move back up again, ठीक है। ये एक पर्टिकुलर लेवल है जिसके ऊपर ये क्लोजिंग नहीं दे रहा है, तो अगर ये इसके ऊपर जाता है that means कि अगर ये 6030 के ऊपर जाता है तो डेफिनेटली इसके अंदर भी एक मोमेंटम जनरेट हो सकता है और ये एक बढ़िया मोमेंटम दे सकता है। On our, uh, long term time frame देखेंगे तो the particular stock is very bullish और अभी अगर आर एस आई चेक करें तो 54 पे चल रहा है। एज यू ऑलरेडी नो, अगर मोमेंटम पे अगर एक साइडवेज या एक रिटेस्ट आता है मार्केट लेने के लिए और अगर आर एस आई 52 54 के आसपास होता है और वो घूम रहा होता है, there is a best, best chance to buy that particular stock because वो एक अप ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकता है। सो मेक श्योर आप इस स्टॉक को भी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं। मैं एक आखिरी बार दोबारा बता देता हूँ गाइस कि कल Monthly Expiry है तो वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रह सकती है। बहुत प्योरली एनालिसिस करना, बहुत अच्छे से करना है, विदाउट कंफर्मेशन कहीं एंट्री मत ले लेना, ठीक है। ट्रेल करते रहना stop लॉसेस को, बिकॉज अगर बड़ी कैंडल बनती है तो वो आपके, अ, stop लॉसेस को हिट कर सकती है और आप ज़्यादा लॉस पे जा सकते हो। तो इससे प्रेफरेबल है कि आप ट्रेलिंग stop लॉसेस का ज़्यादा यूज़ करना।
इसके अलावा जो भी मैंने इस वीडियो के अंदर बताया जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पस कि आप इसी एनालिसिस को खुद स्टडी करो, प्रैक्टिस करो, समझ में आता है, अपनी स्ट्रैटेजीज को यूज़ करो एंड मार्केट पे जाके खुद अपने हिसाब से ट्रेड ले सको। यहाँ कोई रिकमेंडेशन आपको दी नहीं जा रही है। Have a very good day guys, bye bye.